इसके बाद अगर हम बात करें एक्टिविटी ऑफ कैम्बियल रिंग की, तो हम वही ट्रांसवर्स सेक्शन स्टडी कर रहे हैं डाइकॉट स्टेम का, जिसमें हम सबसे पहले बात कर रहे हैं प्राइमरी फ्लोएम की, जो बाहर की तरफ शिफ्ट हो गया है। उसके अंदर हम रीजन देख रहे हैं सेकेंडरी फ्लोएम का। उसके बाद हमने हाईलाइट की है कैम्बियल रिंग। तो हम बोल रहे हैं कि जो कैम्बियम है वो जनरली ज़्यादा एक्टिव होता है सेंटर की तरफ एज़ कंपेयर टू आउटसाइड, और इसी वजह से जो सेकेंडरी जाइलम है वो ज़्यादा क्वांटिटी में प्रोड्यूस होता है as compare to secondary phloem. तो आप यहाँ इमेज में भी देख के पता लगा पा रहे हैं कि जो सेकेंडरी जाइलम है वो बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होता जाता है और एक कॉम्पैक्ट मास बना ले रहा है, और इस वजह से जो सेकेंडरी फ्लोएम और जो प्राइमरी फ्लोएम है वो कॉर्नर या पेरीफेरी पे शिफ्ट होते जा रहे हैं। तो अल्टीमेटली आप यहाँ पर देख पा रहे हैं यहाँ जो सेंटर रीजन प्रेजेंट है उसे हम बोल रहे हैं पिथ। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से कैम्बियल रिंग सेकेंडरी जाइलम और सेकेंडरी फ्लोएम बनाती जा रही है और अपनी बढ़ती हुई एक्टिविटी की वजह से सेकेंडरी जाइलम का कंसंट्रेशन ज़्यादा हमें मिल रहा है as compare to secondary phloem. इसके बाद अगर हम बात करें कुछ प्लेसेस पे जो कैम्बियम है वो बहुत नैरो बैंड बनाती है पैरेन्काइमा सेल्स का। तो ये जो पैरेन्काइमा सेल्स है ये पास होती है secondary xylem and secondary phloem से, जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे हैं रेडियल डायरेक्शंस में। अगर हम बात करें रेडियल डायरेक्शन की तो हम बात कर रहे हैं ये होता है रेडियस। तो जैसे ये येलो लाइन बनाई गई है ये रेडियस दिखा रही है। तो हम बोल रहे हैं कि जो कैम्बियम की सेल्स है वो पैरेन्काइमा का एक नैरो बैंड बना रही है, पतली सी लाइन बना रही है, जो पास हो रहा है हमारा सेकेंडरी जाइलम और सेकेंडरी फ्लोएम से रेडियल डायरेक्शन में, और इनको फिर हम आगे जाके बोलते हैं सेकेंडरी मेडुलरी रेस। अगर हम बात करें स्प्रिंग एंड ऑटम वुड के बारे में, तो जो कैम्बियम है उसकी जो एक्टिविटी है वो अफेक्ट होती है बहुत सारे एनवायरमेंटल फैक्टर्स से। अगर हम स्प्रिंग सीजन की बात करें तो स्प्रिंग सीजन में कैम्बियम बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाती है और वो प्रोड्यूस करती है बहुत सारे जाइलम एलिमेंट्स को। तो जो वुड फॉर्म होती है सीजन में उसे हम बोलते हैं स्प्रिंग वुड, जो जनरली लाइट कलर की होती है और कम डेंसिटी की होती है। वही अगर हम बात करें विंटर्स या ऑटम सीजन के बारे में, तो विंटर सीजन में क्या होता है कि जो कैम्बियम है वो बहुत कम एक्टिव होती है और बहुत कम जाइलम एलिमेंट्स बनाती है, जिनके अंदर जो वेसल्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा नैरो होती हैं, और इस टाइप को वुड को हम बोलते हैं ऑटम वुड, जो कि जनरली डार्कर कलर की होती है और इसमें ज़्यादा डेंसिटी भी होती है। तो यहाँ पर आपको इमेज में दिखाया गया है स्प्रिंग एंड ऑटम वुड। इसके बाद यहाँ पर जो सेंटर रीजन है वो है हमारा पिथ, और जो ये आउटर मोस्ट लेयर आपको दिख रही है ये है बार्क ऑफ द ट्री।
तो जो स्प्रिंग वुड है उसे हम अर्ली वुड के नाम से भी जानते हैं, जो सीज़न में पहले बनती है, और जो ऑटम वुड है उसे हम लेट वुड के नाम से भी जानते हैं, जो कि सीज़न में बाद में बनती है। तो इसके बाद आपको एक इमेज दिखाई गई है जिसमें हमने जो ट्री को कट करके उसका सेक्शन देखा है, उसमें बहुत सारी सर्कुलर लाइंस आपको नज़र आ रही हैं। अगर हम इसे और अच्छे से देखें तो ये कुछ इस तरीके से नज़र आएँगी। इन्हें हम बोलते हैं एनुअल रिंग्स। अब ये एनुअल रिंग्स होता क्या है? हम बोल रहे हैं कि जो अर्ली और लेट वुड है वो अपीयर होती है एज ऑल्टरनेट कंसेंट्रिक रिंग्स, यानी पहले आता है अर्ली वुड फिर आती है लेट वुड। तो ये दोनों वुड्स मिलके कॉन्सेंट्रिक रिंग्स बनाती है ऑल्टरनेटिवली और इसे हम बोलते हैं एनुअल रिंग। और जो एनुअल रिंग्स हम देखते हैं एक कट स्टेम के अंदर, इससे हम ट्री की एज को भी पता लगा सकते हैं। यानी annual ring seen in a cut stem gives an estimate of the age of the tree. तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एनुअल रिंग्स हाईलाइट की गई है, जो कि अर्ली और लेट वुड की ऑल्टरनेट कॉन्सेंट्रिक रिंग्स होती हैं। इसके बाद हम बात करेंगे heart wood and sap wood के बारे में। अब ये दो अलग तरीके की वुड क्या होती है, इसे समझने के लिए हम यहाँ पर एक इमेज देखेंगे। तो यहाँ पर आपको एक इमेज दिखाई गई है जिसमें एक डार्क ब्राउन कलर का रीजन है जो सेंटर में प्रेजेंट है। इस डार्क ब्राउन कलर की वुड को हम बोलते हैं हार्ट वुड, और जो साइड में लाइट ब्राउन कलर का एरिया आपको नज़र आ रहा है, जो वुड आपको नज़र आ रही है, वो होती है सैप वुड। अब ये दो वुड इस तरीके से ऐसे क्यों बनी है, उसे हम यहाँ पर समझेंगे। तो यहाँ पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए गए हैं हार्टवुड एंड सैपवुड के बारे में। अगर हम सबसे पहले हार्टवुड की बात करें तो जो ओल्ड ट्रीज के इनर पार्ट होते हैं उसमें जो सेकेंडरी जाइलम होता है वो डार्क ब्राउन कलर का हो जाता है, क्योंकि उसमें डिपॉजिट हो जाते हैं बहुत सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जैसे कि tannins, resins, gum, oils etcetera. वहीं अगर हम सैपवुड की बात करें तो जो कॉर्नर या पेरीफेरी वाला रीजन है उसमें जो सेकेंडरी जाइलम है वो लाइट कलर का होता है, क्योंकि उसमें ऐसे कोई मटेरियल डिपॉजिट नहीं होते हैं। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, जो हार्टवुड है उसमें ये जो सब्सटेंसेस डिपॉजिट हो रहे हैं ये उसे बहुत ज़्यादा हार्ड, ड्यूरेबल और रेजिस्टेंट बनाते हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के अटैक से और इंसेक्ट्स के अटैक से। वहीं जो सैपवुड है वो बहुत ज़्यादा ससेप्टेबल या प्रोन होती है इन सब माइक्रोब्स और इंसेक्ट के अटैक से, क्योंकि इस वुड के अंदर कोई भी ऐसा सब्सटेंस स्टोर नहीं होता है। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, this region comprises dead elements with highly lignified walls. जो हार्टवुड है उसका जो रीजन है उसमें बहुत ज़्यादा डेड एलिमेंट्स होते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा लिग्निफाइड वॉल्स आपको मिलती हैं। वहीं जो सैपवुड है वो इन्वॉल्व है कंडक्शन ऑफ वाटर और मिनरल्स के लिए रूट से लेके लीफ तक।